Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो बच्चों आज की इस वीडियो में क्लास 10th मैथ का चैप्टर नंबर 14 यानी कि Probability की जो एक्सरसाइज है आपकी 14.1 आज हम शुरू करने जा रहे हैं। इससे पहले मैंने Probability का जो बेसिक का वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया, प्लीज़ आप पहले उसको जाके देखिए, देन उसके बाद सारे क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ऑब्जेक्टिव भी बने चाहे आपके फिलिंग द ब्लैंक्स बने, जैसे भी क्वेश्चन आपके बनेंगे बिलीव करिए आपको सब कुछ समझ आएगा, सारे क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो। Probability एक ऐसा चैप्टर है जिसका बेसिक क्लियर हो गया तो आगे कभी नहीं भूलोगे। ओके, प्लीज़ पहले आप जाके बेसिक देखिए, देन उसके बाद आप एक्सरसाइज को देखना, ठीक है। तो बेसिकली हम बेसिक के बाद भी हर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारा बेस अच्छा होना चाहिए, जो कि रूट से इसका चैप्टर का वो बेसिक ही है। बेसिक क्लियर है तो आगे सारी चीज़ें सिंपल हो जाती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। जो भी आपके साथी भाई बहन मित्र जो भी तैयारी कर रहे हैं क्लास 10 बोर्ड एग्जाम की, उन तक पहुंचाइएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 1, मैंने और इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे question number 1, 2 and 3। Question already मैंने यहाँ पेपर पे नोट कर रखे, चाहे आप अपनी Ncert Book को भी आप ओपन कर सकते हो। तो चलिए पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन बोला गया है complete the following statement. Statement आपको दे रखे हैं 5 पहले क्वेश्चन में, उनको आपको फिल करना है। तो बोला गया फर्स्ट क्वेश्चन में probability of an event E plus probability of the event not E, यानी कि किसी भी इवेंट का जो Probability है और Probability नहीं है तो उन दोनों का जो सम होता है वो आपका कितना होता है। तो देखिए बेसिक में हमने आपको अच्छी तरह डिस्कस किया था, Probability होना और ना होना दोनों का सम आपका 1 होता है, ठीक है। तो फर्स्ट हो गया। सेकंड क्या है, the probability of an event that can not be happen, मतलब एक ऐसा Probability जो हो ही नहीं सकता तो उसे हम क्या बोलते हैं, ज़ीरो। किसी का भी जब Probability नहीं होता है वो ज़ीरो आपका होता है। Such an event is called क्या बोलते हैं, इम्पॉसिबल इवेंट। क्या बोलते हैं उसको, इम्पॉसिबल इवेंट। अगर किसी भी इवेंट का अगर Probability आपका ज़ीरो आ रहा है तो उसे हम बोलेंगे impossible event. Next third question क्या कहता है, the probability of an event that is certain to happen is, मान लो किसी भी इवेंट का Probability हो रहा है यानी कि कम से कम 1 तो होगा, okay, and such event is called a sure event. क्या बोलते हैं, किसी भी इवेंट का अगर Probability हो रहा है, ओके, तो इसका मतलब क्या है, वो श्योर इवेंट है। और हमने बेसिक में आपको बहुत अच्छी तरीके से एग्जाम्पल के साथ हमने आपको समझाया, प्लीज़ आप जाके बेसिक देखिए। फिर दोबारा से मैं बोल रहा हूँ, अगर आपने बेसिक देख लिया है तो ये क्वेश्चन 1 2 3 आप विद इन मिनट में कर सकते हो, ओके। तो क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 फर्स्ट का fourth part, the sum of probabilities of all the Elementary events of an experiment is, इसमें बोला गया है किसी भी इवेंट जैसे कॉम्प्लीमेंट्री जो भी आपकी एलिमेंट्री इवेंट्स की जो भी आपकी प्रोबेबिलिटीज बनती है एक्सपेरिमेंट की, उन सबका सम कितना होता है, उन सबका सम आपका वन होता है। एलिमेंट्री इवेंट क्या होते हैं आपके, जिसका जो Probability यानी कि किसी भी चीज़ की आने की जो संभावना होती है वो सिर्फ एक ही हो, ठीक है, उसको बोलते हैं एलिमेंट्री इवेंट। जैसे कि एग्जांपल के लिए समझाऊं मैं, एक कॉइन ले लिया हमने, कॉइन को टॉस किया, इसमें Probability 50-50 चांस है, या तो एक बार हेड आएगा या तो एक ही बार टेल आएगा। ऐसे इवेंट्स को हम बोलते हैं एलिमेंट्री इवेंट। तो फिर से बोलूंगा, बेसिक पहले आप जाके देखिए, वहाँ सारा का सारा एकदम डिस्कस किया हुआ अच्छी तरीके से। The probability of an event is greater than और equals to and less than and equals to किसके होता है। इसमें बोला गया किसी भी इवेंट का जो Probability है अगर हम निकालते हैं तो ग्रेटर देन इक्वल किसके होता है, जीरो से बड़ा होगा या तो जीरो के इक्वल होगा, एंड लेस देन या तो वन के बराबर होगा या फिर वन से छोटा होगा। तो फर्स्ट पार्ट आपका कंप्लीट हुआ। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू, तो ये रहा आपका क्वेश्चन। कैसे करेंगे, फर्स्ट पार्ट करेंगे उससे पहले क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं, क्या बोला गया क्वेश्चन में। Which of the following experiment have equally likely outcomes, explain करिए किस तरीके से होगा। सबसे पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम समझेंगे लाइकली आउटकम्स क्या होते हैं, वो भी इक्वल लाइकली। मैंने बेसिक में भी अच्छे तरीके से डिस्कस किया, दोबारा से मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। इक्वल लाइकली आउटकम्स वो होते हैं जिसमें आपके 50-50 चांसेस होते हैं किसी भी चीज़ के, तो उसको बोलते हैं इक्वल लाइकली। जैसे कि फिर से बात करूंगा मैं कॉइन की, कॉइन अगर हम टॉस करते हैं तो कॉइन में या तो हेड ही आपका गिरेगा या तो आपका टेल ही आएगा। तो ऐसी कंडीशंस को बोलते हैं इक्वल लाइकली, जहाँ पे 50-50 के आपके चांसेस होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं, कौन कौन से आपके इक्वल लाइकली हैं कौन से नहीं, वो आपको बताने हैं। A driver attempts to start a car, the car start और डज not start. इसमें बोला गया एक ड्राइवर कार को स्टार्ट करना चाहता है, क्या वो कार स्टार्ट होगी या फिर नहीं होगी, बताइए क्या ये इक्वल लाइकली आउटकम्स है कि नहीं। अब देखो यहाँ पे श्योर नहीं है कि वो एक बार में भी स्टार्ट हो जाएगी, स्टार्ट होने के बाद चलेगी भी, या फिर वो आपकी जो कार है पहले से ही ख़राब तो नहीं है, तो यहाँ पे हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया, ये हो गया आपका नॉट इक्वल लाइकली, ये इक्वल लाइकली आपका नहीं है, ठीक है। Question number two, a player attempts to a shoot of a basketball, see and he shoots और मिस या फिर शॉट। इसमें बोला गया एक प्लेयर है बास्केटबॉल में डालना चाह रहा है गेंद को, क्या बताइए इक्वल लाइकली होगा? जैसे उसने एक बार में ट्राई किया, क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ नहीं कह सकते। सेकंड अटेम्प्ट भी खाली हो सकता है, थर्ड अटेम्प्ट भी उसका खाली हो सकता है, हो सकता है फोर्थ में जाके गिरे। तो यहाँ श्योरिटी नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये इक्वल लाइकली नहीं है। इक्वल लाइकली मतलब 50-50 चांसेस हो गए। जैसे अगर दो बार डालने के लिए बोला गया, या तो दो एक बार गेर ही देगा या फिर डाल देगा, ऐसा हम कह नहीं सकते। हो सकता है दोनों ही मिस हो जाए, हो सकता है दोनों ही वो वहाँ पे बास्केटबॉल में गेंदों को डालते, ठीक है। थर्ड पार्ट क्या कहता है, a trial is a made to a answer true and false, the answer is right या रॉन्ग। अब बोला गया कहीं भी आपसे क्वेश्चन दे दिया था ट्रू और फॉल्स का, तो बताइए आंसर सही होगा या फिर गलत होगा। ट्रू एंड फॉल्स का मतलब क्या हो गया, या तो वो सही फिफ्टी फिफ्टी आ गया ना, यहाँ पे देखो ट्रू एंड फॉल्स, आपको बस टिक करना है, बताइए सही है या फिर गलत है। अगर हम ट्रू, ट्रू पे टिक कर देंगे तो एक डायरेक्टली हम बोल सकते हैं सही है तो सही है, गलत है तो गलत है, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, सही भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। अगर किसी भी चीज़ का हमें आंसर नहीं पता है, चाहे आप ट्रू कर दो चाहे फॉल्स कर दो, जो होगा वहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ये आपका इक्वल लाइकली है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस है क्वेश्चन के सही होने के। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल देखिए, ए बेबी इज बॉर्न, किसी के यहाँ बच्चा होता है और बोला गया इट इज़ बेबी बॉय या फिर गर्ल, जो बच्चा है लड़की होगी या लड़का, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस, हम पहले से कोई प्रिडिक्शन नहीं कर सकते हैं, वो लड़का भी हो सकता है और वो लड़की भी आपकी यहाँ पे हो सकती है। तो ऐसी कंडीशंस को बोलते हैं इक्वल लाइकली, यहाँ पे कि इजीली हम बता सकते हैं या तो वो हेड होगा या टेल होगा या सही होगा या गलत होगा, या फिर जो बेबी है वो लड़की हो सकती है या फिर लड़का हो सकता है। तो बात करते हैं आज की इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर थर्ड की। देन उसका नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी क्वेश्चन प्रोवाइड कराएंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है why is a tossing a coin considered to be a fair way of deciding which team should get the ball at the beginning of a football game. इसमें बोला गया गेम कोई भी आपको हो सकता है, यहाँ फुटबॉल के लिए बोला गया, चाहे क्रिकेट हो चाहे हॉकी हो, कोई भी उसमें बोला गया इस कॉइन को ही हम फेयर क्यों मानते हैं, कॉइन ही क्यों टॉस किया जाता है, जो पहले बैटिंग वो करेगा फिर बॉलिंग करेगा, या फिर फुटबॉल मैच में जैसे क्वेश्चन में बोला गया फुटबॉल मैच में आपने कॉइन किया और कॉइन के ऊपर ही डिपेंड करता है कौन सी जो टीम है पहले बॉल को हिट करेगी। तो अब बताना क्यों करते हैं, क्योंकि इक्वल लाइकली है यहाँ पे ना चीटिंग बिल्कुल नहीं हो सकती, या तो हेड ही वहाँ पे आएगा या तो टेल ही आएगा, इसके अलावा और कोई भी चांसेस नहीं है। जैसे मैंने बोला फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, हेड होगा या टेल आएगा, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस होते हैं, वहाँ पे होता है इक्वल लाइकली। तो रीज़न क्या देंगे, ये आपका होगा इक्वली लाइकली होगा, यानी कि अनप्रिडिक्टेबल होगा, कुछ नहीं कह सकते क्या आएगा, या तो आपका हेड भी हो सकता है या फिर आपका यहाँ पे टेल भी आ सकता है, अनप्रिडिक्टेबल। ओके, आप इतना रीज़न आप लिख दीजिएगा एंड आई होप आपको यहाँ पे सब कुछ समझ आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video. जिन बच्चों ने अभी तक बेसिक नहीं देखा है प्लीज़ बेसिक देखिए, देन उसके बाद आपको एक्सरसाइज बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ आएगी। अगर कोई भी डाउट है तो please you can ask me in the comment box. अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ आप सजेशन भी दे सकते हो और बेहतर करने की कोशिश आप हमारी रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you, take care and wait for the next video.